ओम शांति। दो चार दो हज़ार चौबीस के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य, मीठे बच्चे, और संग तोड़ एक संग जोड़ो। भाई भाई की दृष्टि से देखो तो देह नहीं देखेंगे, दृष्टि बिगड़ेगी नहीं, वाणी में ताकत रहेगी। क्वेश्चन है, बाप बच्चों का कर्जदार है या बच्चे बाप के हैं? आंसर, तुम बच्चे तो अधिकारी हो, बाप तुम्हारा कर्जदार है। तुम बच्चे दान देते हो तो तुम्हें एक का सौ गुणा बाप को देना पड़ता है। ईश्वर अर्थ तुम जो देते हो दूसरे जन्म में उसका रिटर्न मिलता है। तुम चावल मुट्ठी देकर विश्व का मालिक बनते हो तो तुम्हें कितना फ्राक दिल होना चाहिए। मैंने बाबा को दिया ये ख्याल भी कभी नहीं आना चाहिए। ओम शांति। म्यूजियम प्रदर्शनी में समझाना है कि यह है पुरुषोत्तम संगम युग। समझदार तो सिर्फ तुम ही हो, तो सबको कितना समझाना पड़ता है कि यह पुरुषोत्तम संगम युग है। सबसे जास्ती सर्विस का स्थान म्यूजियम है, वहाँ बहुत आते हैं। अच्छे सर्विसेबल बच्चे कम हैं। सर्विस स्टेशन सब सेंटर्स हैं। Delhi में लिखा है स्पिरिचुअल म्यूजियम, इसका भी ठीक अर्थ नहीं निकलता। बहुत लोग प्रश्न पूछते हैं, तुम भारत को की क्या सेवा कर रहे हो? भगवानुवाच्य है ना। यह परफेक्ट, तुम इस समय संगम पर हो ना हो आ? तुम इस समय संगम पर हो ना हो फॉरेस्ट के और ना हो गार्डन के। फॉरेस्ट ये कांटों का जंगल कलयुगी दुनिया और फूलों का बगीचा सतयुग, दोनों के बीच में है। अब गार्डन में जाने का पुरुषार्थ कर रहे हो, तुम इस रावण राज्य को राम राज्य बना रहे हो। तुमसे प्रश्न पूछते हैं, इतना खर्चा कहाँ से आया? बोलो, हाँ क्या बोलो? हम बीके करते हैं। राम राज्य की स्थापना हो रही है, तुम थोड़ा रोज आकर समझो कि हम क्या कर रहे हैं, हमारी ये ऑब्जेक्ट क्या है। वो लोग सावरंटी को मानते नहीं, इसलिए राजाओं की राजाई खत्म कर दी है। इस समय वो भी तमो प्रधान बन पड़े हैं, इसलिए अच्छे नहीं लगते हैं। उन्हों का है ड्रामा अनु, उन्हों का भी ड्रामा अनुसार बाबा कहते दोष नहीं है। जो कुछ ड्रामा में होता है वह हम पार्ट बजाते हैं। हम कल्प कल्प बाप द्वारा स्थापना का ये पार्ट बजा रहे हैं।
खर्चा भी तुम बच्चे ही करते हो अपने लिए। श्रीमत पर अपना खर्चा कर अपने लिए सत्युगी राजधानी बना रहे हो और किसी को पता भी नहीं है। तुम्हारा नाम मशहूर है अननोन वॉरियर्स। वास्तव में उस सेना में अननोन वॉरियर्स कोई होते नहीं। सिपाही लोगों का रजिस्टर रहता है। ऐसा हो ना सके किसका नाम नंबर रजिस्टर में ना हो। वास्तव में अननोन वॉरियर्स तुम हो, तुम्हारा कोई रजिस्टर में नाम नहीं, तुमको कोई हथियार पवार भी नहीं है। इसमें जिस्मानी हिंसा तो है ही नहीं। योग बल से तुम विश्व पर जीत पाते हो। ईश्वर सर्वशक्तिमान है ना, याद से ही तुम शक्ति ले रहे हो। सतो प्रधान बनने के लिए तुम बाप से योग लगा रहे हो। तुम सतो प्रधान बने तो राज्य भी सतो प्रधान चाहिए। सो तुम श्रीमत पर स्थापन करते हो। इन काग्निटो उसको कहा जाता है, जो है परंतु देखने में ना आए। तुम शिव बाबा को भी इन आँखों से <clears throat> नहीं देख सकते, तुम भी गुप्त हो तो शक्ति भी तुम गुप्त ले रहे हो। तुम समझते हो हम पति से पावन बन रहे हैं और पावन में ही शक्ति होती है। प्योरिटी में, पवित्रता में, पावन बनने में शक्ति होती है। तुम सतयुग में सब पावन होंगे, उसके लिए चौरासी जन्मों की कहानी बाप बतलाते हैं। तुम बाप से शक्ति ले, पवित्र बन, फिर पवित्र दुनिया में राज्य करेंगे। बाहुबल से कभी कोई विश्व पर जीत पा न सके। यह है योग बल की बात। वो लड़ते हैं और राज्य तुम्हारे हाथ में आना है। बाप सर्वशक्तिमान है तो उनसे शक्ति मिलनी चाहिए। तुम बाप को और रचना के आदि मध्य <clears throat> अंत को जानते हो। तुम जानते हो हम ही स्वदर्शन चक्रधारी हैं। ये सबको स्मृति नहीं रहती। तुम बच्चों को स्मृति रहनी चाहिए, क्योंकि तुम बच्चों को यह नॉलेज मिलती है। बाहर वाले तो कोई समझ ना सकें, इसलिए सभा में बिठाया नहीं जाता। पतित पावन बाप को सब बुलाते हैं, परंतु अपने को पतित कोई समझते नहीं हैं। ऐसे ही गाते रहते हैं, पतित पावन सीताराम, तुम सब हो ब्राइड्स और बाप है <coughs> ब्राइड ग्रूम। वो आते ही हैं सर्व की सदगति करने। तुम बच्चों को श्रृंगार कराते हैं, तुमको डबल इंजन मिली है। रोल्स रॉयल्स में इंजन बहुत अच्छी होती है। बाप भी कहते हैं पतित पावन मैं हूँ, आता हूँ, तुम बुलाते हो, आओ हमको पावन बनाकर साथ ले जाओ। तुम सब शांति में बैठे हो, कोई झांझ आदि नहीं बजाते, तकलीफ की कोई बात ही नहीं, चलते फिरते बाप को याद करते रहो, जो मिले उनका रास्ता, उनको रास्ता बताते रहो। बाप कहते हैं मेरे व लक्ष्मी नारायण राधे कृष्ण आदि के जो भक्त हैं उनको ये दान देना है, व्यर्थ नहीं गंवाना है। पात्र को ही दान दिया जाता है, पतित मनुष्य पतित को ही दान देते रहते हैं। बाप है सर्वशक्तिमान, उनसे तुम शक्ति लेकर उत्तम बनते हो। रावण जब आता है उस समय भी संगम हुआ, त्रेता और द्वापर का भी ये संगम कलयुग और सतयुग का है। ज्ञान कितना समय और भक्ति कितना समय चलती है, यह सब बातें तुमको समझाकर समझ करके फिर समझानी है। मुख्य बात है बेहद के बाप को याद करो। जब बेहद का बाप आते हैं तो विनाश भी होता है। महाभारत लड़ाई कब लगी? जब भगवान ने राजयोग सिखाया था। समझ में आता है नई दुनिया का आदि और पुरानी दुनिया का अंत, अर्थात विनाश होना ही है। दुनिया घोर अंधियारे में पड़ी है, अब उनको जगाना है। आधा कल्प से सोए पड़े हैं। बाप समझाते हैं अपने को आत्मा समझ, भाई भाई की दृष्टि से देखो तो तुम जब किसी को ज्ञान देंगे तो तुम्हारी वाणी में भी ताकत आएगी। आत्मा ही पावन और पतित बनती है। आत्मा पावन बने तब शरीर भी पावन मिले, अभी तो मिल ना सके। पावन सभी को बनना है, कोई योग बल से, कोई सजाओं से। मेहनत है याद के यात्रा की। तो बाप प्रैक्टिस भी कराते रहते हैं, कहाँ भी जाओ तो बाबा की याद में जाओ। जैसे पादरी लोग शांति में क्राइस्ट की याद में जाते हैं और क्राइस्ट को याद करते हैं, भारतवासी तो अनेकों को याद करते हैं। बाप कहते हैं एक के सिवाय और किसी को भी याद ना करो। बेहद के बाप से मुक्ति, जीवन मुक्ति के हकदार बनते हैं। सेकंड में जीवन मुक्ति मिलती है। सतयुग में जब जीवन मुक्त में थे, कलयुग में सब जीवन बंद में हैं। ये किसी को भी पता नहीं है। ये सब बातें बाप बच्चों को समझाते हैं, बच्चे फिर बाप का शो करते हैं।
सब तरफ चक्कर लगाते हैं। तुम्हारा फर्ज है मनुष्य मात्र को यह पैगाम देना कि यह पुरुषोत्तम संगम युग है। बेहद का बाप बेहद का वर्षा देने आया है। बाप कहते हैं मामे कम याद करो तो विकर्म विनाश होंगे, पाप कट जाएंगे। यह है सच्ची गीता जो बाप सिखाते हैं। मनुष्य मत से गिरते हो, भगवान की मत से तुम स्वर्ग का वर्षा ले रहे हैं। तो मूल बात है उठते बैठते चलते फिरते बाबा को याद करते रहो और परिचय भी देते रहो। बैच तो तुम्हारे पास हैं, फ्री देने में हर्जा नहीं, परंतु पात्र देख करके बाप बच्चों को उलाहना देते हैं। तुम लौकिक बाप को याद करते हो और मुझ परलौकिक बाप को भूल जाते हो, लज्जा नहीं आती। तुम ही पवित्र प्रवृत्ति मार्ग के ग्रस्त व्यवहार में थे, फिर अब बनना है। तुम हो भगवान के सौदागर। अपने अंदर देखो बुद्धि कहाँ भटकती तो नहीं है। बाप को कितना समय याद किया। बाप कहते हैं और सब संग जोड़ तोड़, और सब संग तोड़, एक संग जोड़ो, भूल नहीं करनी है। यह भी समझाया भाई भाई की दृष्टि से देखो तो देह नहीं देखेंगे, दृष्टि बिगड़ेगी नहीं, मंजिल है ना। ये ज्ञान अभी ही तुमको मिलता है। भाई भाई तो सब कहते हैं, मनुष्य कहते हैं ब्रदरहुड, यह तो ठीक है, परम पिता परमात्मा की हम संतान हैं, फिर यहाँ क्यों बैठे हो? तो बाप स्वर्ग की स्थापना करते हैं। तो ऐसे ऐसे समझाते उन्नति को प्राप्त करते रहो। बाप को सर्विसेबल बच्चियाँ बहुत चाहिए। सेंटर्स खुलते जाते हैं, बच्चों को शौक़ है, समझते हैं बहुतों का कल्याण होगा, परंतु टीचर्स संभालने वाले भी अच्छी महारथी चाहिए। टीचर्स भी नंबरवार हैं। बाबा कहते हैं जहाँ लक्ष्मी नारायण का मंदिर हो, शिव का मंदिर हो, गंगा का कंठा हो, जहाँ बहुत भीड़ होती हो, वहाँ जाकर सर्विस करनी चाहिए। समझाओ, भगवान कहते हैं काम महाशत्रु है। भगवान कहते हैं काम महाशत्रु है। तुम श्रीमत प्रमाण सर्विस करते रहो, ये तुम्हारा ईश्वरीय परिवार है। तो बाबा कहते ये तुम्हारा ईश्वरीय परिवार है। यहाँ सात रोज भट्टी में आकर परिवार के साथ रहते हो। तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए, बेहद का बाप जिससे तुम पद्मा पदम भाग्यशाली बनते हो। दुनिया जानती ही नहीं कि भगवान भी पढ़ा सकते हैं। यहाँ तुम पढ़ते हो तो तुमको कितनी खुशी होनी चाहिए।
हम ऊंच ते ऊंच जाने के लिए पढ़ रहे हैं, कितना फ्राक दिल होना चाहिए। बाप के ऊपर तुम कर्जा चढ़ाते हो, ईश्वर अर्थ जो देते हो दूसरे जन्म में इसका रिटर्न लेते हो ना। बाबा को तुमने सब कुछ दिया है तो बाबा को भी कुछ सब कुछ देना पड़ेगा ना। मैंने बाबा को दिया, ये कभी भी ख्याल नहीं आना चाहिए। बहुतों के अंदर चलता है, हमने इतना दिया, हमारी खातरी क्यों नहीं हुई। तुम चावल मुट्ठी देकर विश्व की बादशाही लेते हो, बाबा तो दाता है ना। राजा ही रॉयल होते हैं। पहले पहले जब मुलाकात होती है तो हम नजराना देते हैं, वे कभी हाथ में नहीं लेंगे, सेक्रेटरी तरफ इशारा करेंगे। तो शिव बाबा जो दाता है वो कैसे लेंगे? ये बेहद का बाप है, इनके आगे तुम नजराना रखते हो, परंतु बाबा तो रिटर्न में सौ गुणा देते हैं। ये बेहद का बाप है, तो मैंने दिया, ये ख्याल कभी नहीं आना चाहिए। हमेशा समझो हम तो लेते हैं, शिव बाबा दाता है, वो लेके क्या करेगा, हम बाबा से लेते हैं। वहाँ तुम सदगति पदमपति बनेंगे, तुम प्रैक्टिकल में पद्मा पदम भाग्यशाली बनते हो। बहुत बच्चे फराक दिल भी हैं तो कई मनहूस भी हैं, समझते ही नहीं कि हम पद्मा पदमपति बनते हैं, हम बहुत सुखी बनते हैं। जब परमात्मा बाप गैर हाजिर है तो इनडायरेक्ट अल्पकाल के लिए फल देते हैं, जब हाजिर है तो इक्कीस जन्म के लिए देते हैं। यह गाया हुआ है शिव बाबा का भंडारा भरपूर है, देखो ढेर बच्चे हैं, किसी को भी यह मालूम नहीं है कौन क्या देते हैं। बाप जाने और बाप की गोथरी ब्रह्मा जाने, जिसमें बाप रहते हैं। बिल्कुल साधारण है, इस कारण बच्चे यहाँ से बाहर निकलते हैं तो वह नशा गुम हो जाता है। जब योग नहीं तो खिटखिट चलती रहती है। अच्छे अच्छे बच्चों को भी माया हरा देती है, माया बेमुख कर देती है। शिव बाबा जिसके पास तुम आते हो उनको तुम याद नहीं कर सकते हो। अंदर अथाह खुशी होनी चाहिए। वह दिन आया आज जिसके लिए कहते थे आप आएंगे, हम्म, पुकारते थे ना भक्ति मार्ग में कि आप आएंगे तो हम, हम्म, आप पर बलिहार जाएंगे। आप आकर अडॉप्ट करते हैं, हाँ, शिव बाबा भगवान आकर अडॉप्ट करते हैं तो कितना खुश नसीब कहेंगे, कितनी खुशी में रहना चाहिए। परंतु माया खुशी गंवा देती है। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। Good morning, diamond morning, ओम नमस्ते। <clears throat> धारणा के लिए मुख्य सार हैं, भगवान ने हमें अडॉप्ट किया है, वही हमें टीचर बनाकर पढ़ा रहे हैं। अपने पद्मा पदम भाग्य का सिमरन कर खुशी में रहना है। सेकंड पॉइंट, हम आत्मा भाई भाई हैं, यह दृष्टि पक्की करनी है, देह को नहीं देखना है। भगवान से सौदा करने के बाद फिर बुद्धि को भटकाना नहीं है। वरदान, इस अलौकिक जीवन में संबंध की शक्ति से अविनाशी स्नेह और सहयोग प्राप्त करने वाली श्रेष्ठ आत्मभाव। स्पष्टीकरण, इस अलौकिक जीवन में संबंध की शक्ति आप बच्चों को डबल रूप से प्राप्त होती है। एक बाप, दूसरा सर्व संबंध, दूसरा दैवी परिवार द्वारा संबंध। इस संबंध से सदा निस्वार्थ स्नेह, अविनाशी स्नेह और सहयोग सदा प्राप्त होता रहता है। तो आपके पास संबंध की भी शक्ति है। ऐसी श्रेष्ठ अलौकिक जीवन वाली शक्ति संपन्न वरदानी आत्माएं हो, इसलिए अर्जी करने वाले नहीं, सदा राजी रहने वाले बनो। स्लोगन, कोई भी प्लान विदेही साक्षी बन सोचो और सेकंड में प्लेन स्थिति बनाते चलो। कोई भी प्लान विदेही साक्षी बन सोचो और सेकंड में प्लेन स्थिति बनाते चलो। ये अव्यक्त इशारा, बाप दादा से तो मिलन मनाते हो, लेकिन बड़े से बड़ा मिलन है आपस में संस्कारों को मिलाना। जब यह संस्कार मिलन हो जाएगा तब जय जयकार होगी। इसके लिए मधुरता के गुण को धारण करो, कटाक्ष के बोल व कटु बोल नहीं बोलो। ओम शांति।